जो स्टूडेंट क्लास इलेवन से क्लास ट्वेल्थ में आए हैं, यानी कि सेशन की बात करें 2021 से 2022 वाला सेशन, तो बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हैं सिलेबस को लेकर। मैं आपको यहाँ पे सिलेबस बता देता हूँ कि आपके जैसे कि 2020-21 का जो सिलेबस था उसमें कोविड की वजह से कुछ चैप्टर डिलीट कर दिए थे, यानी लगभग 30% जो सिलेबस था वो कम कर दिया गया था। लेकिन जो अब ये नया सेशन है, इस सेशन में फिर से सिलेबस वापस आपका बढ़ा दिया गया है, पहले जैसा ही हो गया है लगभग लगभग। मैं आपको वो सिलेबस बताता हूँ ताकि आपको कोई कन्फ्यूज़न ना रहे, और आपको सिलेबस कैसे देखना है ये भी आपको इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को ध्यान से देखें। आपको अपने फ़ोन में या कंप्यूटर पीसी जो भी आप यूज़ करते हैं या मोबाइल यूज़ करते हैं उसमें आपको गूगल पे जाना है और वहाँ पे आपको जाकर टाइप करना है CBSE। ठीक है, जब आप CBSE टाइप करोगे तो आपको एंटर कर देना है। सबसे पहले जो लिंक आपके सामने आएगा C B S E dot government dot in, ठीक है, ये CBSE की ऑफिशियल वेबसाइट है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जब आप CBSE की ऑफिशियल वेबसाइट पर आओगे तो कुछ इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा वेबसाइट का। ठीक है, आई होप आपको क्लियर समझ में आया होगा यहाँ तक। अब आगे की स्टेप आपको बिल्कुल ध्यान से समझनी है, बिल्कुल ध्यान से समझते हुए चलो। आपको आना है यहाँ पे अकेडमिक वेबसाइट पे, ये जो आपके सामने सबसे लास्ट ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने ये पेज खुल जाएगा। अब आपको आना है करिकुलम में। करिकुलम में देखिए आपके सामने 2020-21 का रिवाइज सिलेबस भी है और 2021-22 का भी है। अब आप ग्यारहवीं क्लास से बारहवीं में आए हो, आप ट्वेल्थ में आए हो, तो आपके लिए 2021-22 वाला आपको खोलना है। ठीक है, आप 2021-22 पे क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरीके से सिलेबस आ जाएगा। अब ये देखना है कि आप कौन सी क्लास में हो। अगर आप नाइन्थ और टेंथ में हो तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है, लेकिन अगर आप नाइन्थ टेंथ में नहीं हो तो आपको नीचे ये जो सीनियर सेकेंडरी करिकुलम इलेवन ट्वेल्थ दे रखा है आपको यहाँ पे आना है। जैसे कि आप इलेवन ट्वेल्थ पे हो, इलेवंथ में हो या ट्वेल्थ में हो, जौन सी भी क्लास में हो, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब आपको आना है अकेडमिक इलेक्टिव ग्रुप ए में। ठीक है, ए में आप आओगे तो आपके सामने सब्जेक्ट आ जाएंगे। अब देखिए ये सारे आपके सामने सब्जेक्ट हैं। यहाँ पे आपको इकोनॉमिक्स भी दिख रहा है, यहाँ पे आपको POLITICAL SCIENCE भी दिख रहा है, आपको सोशोलॉजी भी दिख रहा है, हिस्ट्री भी दिख रहा है, ज्योग्राफी भी दिख रहा है, और केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायो वगैरह सारे आपको यहाँ पे सब्जेक्ट दिख जाएंगे। ठीक है, आप जौन सी भी स्ट्रीम से हो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। अब बात करते हैं, मान लो कि आपको POLITICAL SCIENCE का सिलेबस देखना है 2021-22 के सेशन के लिए, तो सबसे नीचे आपको यहाँ पे POLITICAL SCIENCE दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। आप क्लिक कर दोगे तो ये आपके सामने pdf आ जाएगी। अब आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि इसमें क्लास इलेवंथ का भी इसी pdf में आपको मिलेगा और क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस भी आपको इसी pdf में मिलेगा। ठीक है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। देखिए जैसे आपके सामने ये है, ये क्लास इलेवंथ का चल रहा है जिसमें पहला चैप्टर आपका संविधान वाला था, ये सारे आपके टॉपिक है इसके अंदर। दूसरा आपका इलेक्शन, और आपके पहले जो पॉलिटिकल का जो चैप्टर वन और चैप्टर टू होता था जिसमें फंडामेंटल राइट्स वगैरह सेकंड में होता था, अधि-, अधिकार वाला चैप्टर, वो आपस में मर्ज हो गए हैं। ठीक है, आपको इसी के अंदर पढ़ने हैं। और इसके बाद जो तीसरा चैप्टर आपका इलेक्शन वाला होता था वो आपको सेकंड में पढ़ना है, यानी कि कुछ जगह पे मर्ज हुए हैं, बाकी आपका सिलेबस जो है पहले जैसा ही हो गया है बिल्कुल।
तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, पूरी pdf आप देख सकते हैं, आराम से पढ़ के समझ सकते हैं। बाकी मैं आपको ले चलता हूँ class 12th में। अब देखिए class 12th के सिलेबस में अगर हम आते हैं तो हम यहाँ पे बात करते हैं सीधा सिलेबस की। तो देखिए class 12th में POLITICAL SCIENCE की आपकी दो बुक है, जैसे कि आपकी क्लास 11th में भी दो बुक होती थी, ऐसे यहाँ पे भी दो है। पहली बुक जो है आपकी वर्ल्ड पॉलिटिक्स पे है। इसमें क्या होते थे, इसमें 9 चैप्टर होते थे, बट आपको यहाँ पे कितने दिख रहे हैं, 8 चैप्टर दिख रहे हैं। तो क्या हुआ है कि जो चैप्टर थर्ड होता था यूएस हेजेमनी वाला, यानी कि अमेरिकी वर्चस्व वाला जो चैप्टर था, उसमें से कुछ पोर्शन डिलीट कर दिया गया और कुछ को मर्ज कर दिया गया है चैप्टर 2 में, यानी द एंड ऑफ बाइपोलैरिटी जो आपका सेकंड चैप्टर है इसमें मर्ज कर दिया गया है। और आपकी जो चैप्टर, अ, 6 यहाँ पे आपको दिख रहा है, अ, सिक्योरिटी वाला यानी सुरक्षा वाला चैप्टर, और आठवां, अ, सातवां जो यहाँ पे आपको दिख रहा है पर्यावरण वाला चैप्टर, ये आपके पिछले साल के लिए डिलीट थे, बट जो बच्चा अभी 12वीं क्लास में आया है उसके लिए दोबारा से उसको ये चैप्टर पढ़ने ही होंगे। तो आपका देखो ये नए सिलेबस में आपकी लगभग वो सारी चीज़ें वापस आ चुकी है। टोटल 9 चैप्टर होते थे बट 8 बचे हैं। क्यों? क्योंकि चैप्टर थर्ड जो है वो डिलीट हो रखा है यहाँ पे, लेकिन उसका कुछ पोर्शन सेकंड चैप्टर में मर्ज हो गया है, जो कि आपको मैंने, अ, मैंने कंटेंट बनाया हुआ है, आप वहाँ पे देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं दूसरी बुक जो थी हमारी, जो इंडिया, अ, की, अ, राजनीति पे है, भार-, भारत की राजनीति पे है। तो इसमें भी आपके 9 चैप्टर होते थे, बट यहाँ पे जो सेकंड चैप्टर आपका होता था कांग्रेस वाला, एक दल के प्रभुत्व का दौर, वो भी आपका वहाँ से डिलीट हो गया, उसका कुछ पोर्शन आपको अगले चैप्टर में मर्ज मिलेगा। तो यहाँ पे भी आपके 8 चैप्टर बचे हैं, यानी कि जो बच्चे अब 2021-22 में पढ़ेंगे, 21-22 के सेशन में पढ़ेंगे, ठीक है, उनके लिए जो चीज़ें डिलीट हुई थी पिछले साल के स्टूडेंट के लिए, वो वापस से इनके लिए आ गई है, यानी कि आपको दोबारा से ये चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी। और लिंक मैं आपको सारे, अ, प्लेलिस्ट का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, हमने ऑलरेडी बनाई हुई है वीडियो, हिंदी मीडियम में आपके सारे बना रखे हैं, चाहे आप POLITICAL SCIENCE पढ़ते हो, history, Hindi, English, geography, sociology, जो भी आपके पास सब्जेक्ट है सारा हमने हिंदी मीडियम में बना रखा है। अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट दे रखी है, आप वहाँ से जाके अपनी तैयारी कर सकते हैं। और आप 12वीं क्लास में आए हैं तो आपको स्टार्टिंग से ही तैयारी करनी है, हार्ड वर्क करना है, ताकि आपको एंड में जाके आपका स्कोर अच्छा हो सके। और जो बच्चे स्टू-, अ, जो स्टूडेंट जो भी हैं, जो बच्चे इंग्लिश मीडियम से हैं, एक बार मुझे कमेंट करके बताएं कि आप में से कौन से बच्चे हैं जो इंग्लिश मीडियम से हैं, ठीक है। हाँ, इंग्लिश मीडियम के लिए हम नया कोर्स बनाने वाले हैं जिसमें आपको सभी सब्जेक्ट इंग्लिश मीडियम में भी करा दिए जाएंगे, हिंदी में ऑलरेडी कराए हुए हैं, इंग्लिश में आपको करा दिए जाएंगे। तो इस तरीके से आप और डि-, डिटेल में जानना चाहोगे कि भाई किस चैप्टर में क्या टॉपिक है, तो आप यहाँ से पढ़ सकते हो, ठीक है। ये सारे, अ, टॉपिक आपके इसमें पढ़ सकते हो। इस पर ऑलरेडी हमने सारी वीडियो बना रखी है, ASEAN, SAARC, BRICS, Russia, China, Israel, India, सब कुछ बनाया हुआ है, ए टू जेड आपका पॉलिटिकल का करा रखा है, आपको दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो यही था, और डाउनलोड आप कर सकते हो। बाकी मैं आपको इसका लिंक दे दूंगा आपको सीधा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अगर आपको मान लो ऐसे सर्च करने में दिक्कत आ रही है तो आप उस लिंक पे जाना, सीधा डायरेक्ट वहाँ से क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हो। और आप हमारा Telegram Group ज्वाइन कर सकते हो, class 12th E S P new group नाम से अपना ग्रुप है, आप उसमें जुड़ सकते हो। वहाँ पे भी मैं डाल दूंगा न्यू pdf, तो आप वहाँ से भी डाउनलोड कर पाओगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग सभी को जय हिंद जय भारत। किसी और सब्जेक्ट का अगर आपको, अ, सिलेबस जानना हो तो आप मुझे कमेंट कर दें, आपका नेक्स्ट वीडियो उसी टॉपिक पे बना दिया जाएगा।